तो दोस्तों phool gobhi ki nursery डालने का सही समय क्या है, कौन सा समय है जिस पे आप phool gobhi की नर्सरी डाल सकते हैं? क्योंकि बहुत सारे किसान भाइयों के मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं कि सर phool gobhi की नर्सरी अभी डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं, वैसे तो आप मई माह में पंद्रह मई के बाद में कभी भी phool gobhi की जो नर्सरी है उसको डाल सकते हैं। और जो देसी वैरायटियाँ आती है, जैसे अर्ली कुंवारी वगैरह, हमारे जो इंडिया की वैरायटियाँ हैं, जो देसी वैरायटियाँ हैं, उनको तो आप मई में भी डाल सकते हो, पंद्रह मई के बाद में उसको भी डाल सकते हो आप। लेकिन अगर दो हज़ार बाईस की इस वर्ष की अगर हम बात करें दोस्तों, तो शुरुआत से ही इस साल जो क्लाइमेट है वो काफ़ी चेंज है। यानी फरवरी माह से आपने देखा होगा, फरवरी मार्च में इतने ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ गए थे। तो इस साल की अगर हम बात करें दोस्तों, तो टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ने की वजह से दो हज़ार बाईस का जो फसलों का उत्पादन था वो भी हमें कोई ज़्यादा खास नहीं मिला। और इस समय की अगर हम बात करें तो फिलहाल भी जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो हद से ज़्यादा है, यानी जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा है। और इस समय अगर आप phool gobhi की नर्सरी डाल रहे हैं, बहुत सारे किसान भाई मेरे को ये भी कॉल करके बताते हैं या कमेंट करके या व्हाट्सअप Instagram पे बताते हैं कि हमने phool gobhi की नर्सरी ऑलरेडी डाल दी है अभी। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि फ़िलहाल के जो अगर टेम्परेचर की बात की जाए तो फ़िलहाल जो मौसम है उसके हिसाब से अगर आप अभी phool gobhi की नर्सरी डाल रहे हैं तो मेरे ख्याल से आप बहुत ज़्यादा जल्दबाजी कर रहे हैं और बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि फ़िलहाल टेम्परेचर इतने ज़्यादा हैं, ना तो आपकी जो phool gobhi की नर्सरी है वो ठीक से ग्रो कर पाएगी और ना ही आप ठीक से उनका प्लांटेशन कर पाएंगे और ना ही नर्सरी का ठीक से रख रखाव कर पाएंगे, क्योंकि फ़िलहाल जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा है। और इस समय phool gobhi की जो नर्सरी का जो हाइब्रिड वैरायटियाँ हैं उनकी नर्सरी डालने का जो समय है वो सही नहीं है फ़िलहाल। वैसे अमूमन हम मई के अंत में जो है phool gobhi की नर्सरी, हाइब्रिड वैरायटियों की नर्सरी डाल देते हैं, लेकिन फिलहाल टेम्परेचर की बात की जाए तो बिल्कुल भी समय सही नहीं है ये। हाँ, देसी वैरायटियों की अगर आप नर्सरी डालना चाहें तो डाल सकते हैं। देसी वैरायटियों की यहाँ पे अगर हम बात करें तो phool gobhi की अर्ली कंवारी जो देसी वैरायटी आती है काफ़ी शानदार और अच्छी वैरायटी है, उस phool gobhi की नर्सरी आप अभी डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप हाइब्रिड वैरायटियों की नर्सरी डालने वाले हैं या डालने की सोच रहे हैं तो कम से कम आपको पाँच छः सात दिन और इंतज़ार करना चाहिए, यानी पाँच से छः जून के बाद में अगर आप नर्सरी डालते हैं हाइब्रिड वैरायटियों की तो वो सही समय माना जाएगा। तो दोस्तों आज का जो वीडियो बनाने का कारण था, इसका यही कारण था क्योंकि बहुत सारे किसान भाई मेरे से पूछ रहे थे और जो कमेंट करके कुछ किसान भाई ये भी बोल रहे थे कि हमने ऑलरेडी phool gobhi की जो नर्सरी है उसको लगा दिया है, लेकिन फ़िलहाल अभी अगर आप phool gobhi की नर्सरी लगाते हैं तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होगी और नर्सरी का जो phool gobhi का जो हाइब्रिड वैरायटियों का बीज आता है वो काफ़ी कॉस्टली आता है। अगर आप अभी उसको ग्रो करते हैं तो मेरे ख्याल से सही नहीं होगा। और अगर आप phool gobhi की हाइब्रिड वैरायटियों के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे मैं अपना वीडियो लगा रहा हूं, इसमें मैंने पाँच छः हाइब्रिड वैरायटियों के बारे में बताई है, जाके वो भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।